पंजाब की सरकार के साथ जो खिलवाड पंजाब की सरकार के संग्रक्षन में आज पंजाब के अंदर हुआ है वह पंजाब के अंदर ब्याप्त राजक्ता और दुर्बिवस्था का एक जिता जाकता उधान है कॉंग्रेश सासित पंजाब की सरकार को देश की जनता से इस बात के लिए माफी माँगनी चाहिए कॉंग्रेश सदेव से इस देश की समयधानिक ब्यवस्थाओं की आउमानना करती रही है इसका एक उधान एक बार फिर से देश ने देखा है हमारी लोक प्रियनेता और देश के मानने प्रधान मंत्री जी कि सुरक्षा के साथ जिस प्रकार की गंभीर चूक आज पंजाब के अंदर हुई है वो अच्छम्य है और यह एक सरारत भरा पूर्ण पंजाब सरकार की और कॉंग्रेस की एक दुरभी संद्धी को प्रदर्सित करता है कि देश इस प्रकार की किसी भी साजिस को सफल नहीं होने देगा। कॉंग्रेस को और पंजाब सरकार को देश की जनता से माफी मांगनी चाहिए। देश के समयधानिक परमुक के रूप में देश के प्रधान मंत्री जी की सुरक्सा के साथ किये गए खिलवार के लिए उन्हें देश की जनता से माफी मांगनी चाहिए। क्योंकि यह सिदे सिदे देश की समयधानिक संस्थाओं की आमाना है और मुझे लगता है कि देश कभी भी इस परकार की कॉंग्रेस की सरारत पूर्ण साजिसों को सफल नहीं होने देगी।